सब्सक्राइब करे मेरे चैनल स्पाइडा को और बेल आइकॉन दबाए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए कई बार आपने देखा होगा कि बड़े सांप छोटे सांपों को निगल जाते हैं लेकिन इस बार कैमरे की नजरों में हैरान कर देने वाला नजारा कैद हुआ है जहां तीन फुट के सांप ने अपने से दोगुने बड़े सांप की गर्दन जकड ली और उसको हार मानने के लिए मजबूर कर दिया यह नजारा ओडिसा के कोरा पुट जिले में कैद में हुआ है जहां पर एक छोटे से सांप ने बड़ी बहादरी से एक विशेले सांप प्रेट स्नैक पर हमला बोल दिया बड़ा सांप इसको शिकार बनाने के लिए आया था जिस जगेह पर यह लड़ाई हो रही थी वहां मौजूग लोगों ने जीवों को संरक्षन के लिए काम करने वाले कार्यकरताओं को सूचना दी तो वहां पहुँचे ये लोग यह नजारा देख दम रहे गए इनका कहना था कि ऐसा पहली बार देखा गया है कि एक छोटा सांप अपने से दोगुने बड़े सांप को पटकनी दे रहा है सांपों के संरक्षन पर काम करने वाले सुजीत कुमार मोहंती ने इस नजारे को मोबाईल के कैमरे में कैद कर लिया स्नैक हेल प्लाइन के संस्थापक शुभेंदर मलिक ने बताया कि छोटा सांप बेहत फुर्तिला था और उसने बड़ी मजबूती से बड़े सांप की गरदन पकड़ रखी थी जिससे वह एक्तम लाचार हो गया था कर दो